चलो दोस्तों, शुरू करते हैं तुलसी कॉमिक्स की Baimani Ka Fal. अच्छी कहानी लगी दोस्तों, इसलिए आपको सुना रहा हूँ, ध्यान से सुनना। यह उस काल की कहानी है जब बाल विवाह का प्रचलन था। जूनागढ़ के राजा बलभद्र के पाँच वर्षीय पुत्र वीरभद्र का विवाह हो रहा था। आज छोटी उम्र में विवाह हो था दोस्तों। नन्ही दुल्हन रुदाली को विदा किया गया। ससुराल में रुदाली, हम भी वीरभद्र की तरह बाग में घूमेंगे रानी जी। नहीं रुदाली बहू, तू नहीं घूम सकती, तू इस परिवार की बहू है। ससुराल में पाँच दिन रहकर नन्ही रुदाली अपने मायके लौट आई। बीस वर्ष बाद महाराज, राजकुमार वीरभद्र अब युवा हो गया है, अब उसे बहू रुदाली का गोना करा के जूनागढ़ ले आना चाहिए। तुम ठीक कह रहे हो रानी ज्योति, बहू रुदाली के गोने का यह उचित समय है। राजा बलभद्र ने उसी समय युवराज वीरभद्र को बुलवाया। आज्ञा पिताजी महाराज। युवराज, कल तुम्हें अपने ससुराल नीलनगर जाना है। नीलनगर? वह किस लिए पिताजी महाराज? तुम्हें वहां से बहू रुदाली का गोना करा के लाना है। अच्छा पिताजी महाराज। राजकीय रस्म के अनुसार राजकीय नाई भी ऐसे अवसरों पर साथ जाता है, तो तुम्हें भी अपने हम उम्र राजकीय नाई बिरजू को साथ ले जाना है। अगले दिन बिरजू के साथ युवराज वीरभद्र नीलनगर को चल दिया। लंबा सफर तय करके जब उनका रथ एक वन से गुजरा, बिरजू बहुत थक गए, हम यहाँ कुछ देर विश्राम करके ही आगे सफर पर निकलेंगे। ठीक है युवराज। तत्पश्चात बिरजू बहुत प्यास लगे, कहीं से पानी ले आ। अच्छा युवराज, अभी लाया। बिरजू पानी की खोज में चल दिया। जल्दी ही वह रहा सरोवर। उसने पात्र में पानी भरा और वापस लौट पड़ा। दूसरी ओर राजकुमार राजकुमारी के सपनों में खोया हुआ था। इन बीस वर्षों में राजकुमारी रुदाली तो बिल्कुल ही बदल गई होगी, अब कैसी लगती होगी वह। तभी बिरजू पानी लेकर वहां पहुंचा। वो युवराज जी न जाने किन ख्यालों में डूबे हुए हैं और सर्प उनकी ओर बढ़ा चला जा रहा है। अगर आवाज़ देकर युवराज को चेताया तो सर्प क्रुद्ध होकर उन पर वार कर सकता है। रानी का पात्र, पानी का पात्र उसने नीचे रख दिया और दबे पांव सर्प की ओर बढ़ चला। सर्प के समीप पहुंचकर वह तेजी से नीचे झुका। राजकुमारी रुदाली कैसी होगी? और लपक कर सर्प का फन दबा लिया और तभी वीरभद्र की तंद्रा टूटी। ओ युवराज, अगर मैं समय पर न आता तो यह सर्प आपको अपना शिकार बना चुका होता। ओ बिरजू, तुमने मेरी जान बचाई, हम तुमसे बहुत खुश हैं। मांगो, तुम्हें इस उपकार के बदले क्या चाहिए? युवराज, मैं आपसे भला क्या मांगूं? मांग बिरजू, तू जो मांगेगा हम तुझे वही देंगे।
बिरजू सोचने लगा, बिरजू हाथ आए अवसर को क्यों गंवा रहा है? मौके का फ़ायदा क्यों नहीं उठा रहा पगले? मन में यह विचार आते, युवराज मैं जो मांगूँगा वह मिलेगा मुझे? मिलेगा, अवश्य मिलेगा। वादा? वादा रहा यह एक क्षत्रिय का वादा जिसे यह क्षत्रिय मरते दम तक निभाएगा। तो युवराज मेरी इच्छा यह है कि जब आप अपनी ससुराल पहुँचे तो वहाँ आप दो दिन के लिए बिरजू बन जाएँगे और मैं युवराज वीरभद्र बन जाऊँगा। यानी मतलब यह यह है कि मैं वीरभद्र बन तीन दिन आपके ससुराल में राज सुख भोगूँगा और आप वहाँ मेरा नौकर बिरजू बनकर रहेंगे। और तू ऐसा चाहता है? हाँ युवराज, इस बहाने मैं राज सुख का आनंद उठा लूँगा। ठीक है, ऐसा ही होगा। एक बात और युवराज, इन तीन दिनों में तुम मेरी किसी भी बात से नाराज़ होकर मेरा अहित करने की नहीं सोचोगे और न ही इस विषय में किसी को बताओगे। वे दोनों वहाँ से चल दिए। आहा, राज सुख भोगने में कितना आनंद आएगा। जब वे नीलनगर के समीप पहुँचे, युवराज नगर में प्रवेश करने से पहले हमें अपने वस्त्र बदल लेने चाहिए। ठीक कह रहा है तू। दोनों ने ऐसा ही किया। बिरजू, तू तो पूरा राजकुमार लग रहा है, तुझे नाई तो कोई कह ही नहीं सकता। आप भी तो पूरे नौकर लग रहे हैं। जब वे नीलनगर के राजमहल में पहुँचे, जमाई राजा आपका स्वागत है, प्रणाम ससुर जी। बिरजू का दामाद की तरह और वीरभद्र का सेवक की तरह स्वागत किया गया। महाराज, जवान होने पर रंग रूप कितना बदल जाता है। बरसों पहले जमाई राजा को विवाह के अवसर पर देखा था, तब तो ये बहुत सुंदर थे। हाँ महारानी, जमाई राजा बड़े होने पर बदले बदले से लग रहे हैं। बिरजू को राज के भवन में ठहराया गया। वह राशि ठाट बाट की तो बात ही कुछ और है। और वीरभद्र को नौकरों के कक्ष में। मुझे बिरजू को अंधा वचन देकर यह सब नहीं करना चाहिए था। दो दिन बाद जब सबको सच्चाई का पता चलेगा तो मेरी कितनी भद उड़ेगी। तभी तुम्हें युवराज वीरभद्र ने अपने कक्ष में बुलाया है, आता हूँ। वीरभद्र बिरजू के कक्ष में पूछा, बिरजू तुम भूल गए क्या? रात को जब तक तुम मेरे पाँव नहीं दबाते मुझे नींद नहीं आती। माफ करना युवराज जी, मैं तो इस बात को बिल्कुल भूल गया था। और फिर सत्यानाश हो इस बिरजू का, मेरा नाई होकर मुझसे पाँव दबा रहा है। क्या करूं, मैंने इसको वचन जो दे डाला, इसलिए चुप रहना पड़ रहा, वरना इसकी पोल खोल देता। शीघ्र शीघ्र यह सो गया है, मुझे भी अपने कक्ष में आराम करना चाहिए। वह उठकर अपने कक्ष की ओर चल दिया। तभी यह तो कोई राजकुमारी है, कहीं यह राजकुमारी रुदाली तो नहीं? जब वह उसके समीप आई, आप रुदा, आप राजकुमारी रुदाली हैं? हाँ, लेकिन तुम यह सब क्यों पूछ रहे हो? राजकुमारी रुदाली, तुम उससे कहीं ज़्यादा ही खूबसूरत हो, जैसा मैंने तुम्हारे विषय में सोचा था। खामोश बदजबान, एक नौकर होकर हमसे इस तरह की बातें कर रहा है।
वीरभद्र को जब अपनी वास्तविकता का भान हुआ, ओ वीरभद्र, तू वीरभद्र नहीं बिरजू है, तुझे राजकुमारी से ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए थी। यह सोचकर, राजकुमारी जी मुझे क्षमा कर दे, मैं अपनी औकात भूल गया था, तो जाओ दफा हो जाओ यहाँ से। सीट पिटा कर वीरभद्र अपने कक्ष में चला आया। और रुदाली तो साक्षात अप्सरा का रूप है। अगले दिन सुबह आप मुझे भूल गए स्वामी, मैं हूँ आपकी रुदाली। रुदाली, राजकुमारी रुदाली हो तुम? हाँ स्वामी। बिरजू, रुदाली तो रूप की खान है, इसे अपने हाथ से निकलने न देना, इसे हासिल करने के लिए तुझे कुछ भी क्यों न करना पड़े। तभी मैं इस समय आपके पास आपके सेवक बिरजू की शिकायत करने आया हूँ स्वामी। क्यों, क्या किया उसने? रुदाली ने रात वाली घटना बिरजू को बताई। ओ, उसकी यह मजाल। बिरजू ने उसी समय वीरभद्र को बुलाया। तुमने कल रात राजकुमारी रुदाली के साथ अभद्रता की थी। हाँ मालिक, मुझसे गलती हो गई थी। तो अब उस गलती की सजा भुगतने को तैयार हो जाओ बिरजू। हुक्म करो मालिक। तुम्हें जंगल से एक गट्ठर लकड़ियाँ लकड़ियों का लाना होगा। ध्यान रहे, गट्ठर बिना बंधा हुआ होना चाहिए। जी मालिक। कुल्हाड़ी लेकर वह वन की ओर चल दिया। यह आपने बिरजू को कैसी विचित्र सजा दी है स्वामी। रुदाली, जब जब बिरजू गलतियां करता है तब तब मैं इसे ऐसी अनोखी सजा दिया करता हूँ। बिरजू इन सजाओं को पूरी तो नहीं कर पाता, तब मैं इसे बहुत भयंकर सजा देता हूँ। ओह, आज भी यह बिना बंधा लकड़ियों का गट्ठर नहीं ला पाएगा। आज भी यह बिना बंधा लकड़ियों का गट्ठर नहीं उठा ला पाएगा। फिर मैं इसे उबलते तेल के कढ़ाई में फिकवा दूंगा। सजा देने का आपका यह तरीका अत्यंत विचित्र है स्वामी। तुम क्या जानो रुदाली कि मैं वीरभद्र को इस प्रकार अपने रास्ते से हटाने की योजना बना चुका हूँ। उसे रास्ते से हटाकर मैं तुम्हें जूनागढ़ न ले जाकर कहीं और ले जाऊंगा और तुम्हारे साथ मजे से जीवन गुजारूंगा। दूसरी ओर इस नाई के बच्चे बिरजू ने तो मुझे अजब मुसीबत में डाल दिया, लेकिन आज तो मैं उसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकता। तीन दिन की अवधि कल साय तक पूरी हो जाएगी, तभी बिरजू को मजा चखाऊंगा। पर सबसे बड़ी समस्या तो फिलहाल यह है कि बिना बंधे गट्ठर को नीलनगर तक कैसे ले जाऊं। यह सोचता हुआ वन में जा पहुंचा। फिर उसने सूखी लकड़ियों का एक गट्ठर इकट्ठा किया। अब इन्हें बिना बंधे कैसे ले जाऊं, जबकि बिरजू की शर्त यही है। बहुत सोचने पर भी जब इस समस्या का समाधान उसकी समझ में नहीं आया। वीरभद्र, तू ऐसा नहीं कर पाएगा, इसलिए असफल और नीलनगर जाना तू जैसे क्षत्रिय के लिए उचित नहीं होगा। तो मैं क्या करूं? वीरभद्र, इस विकट परिस्थिति में तेरे सामने आत्महत्या करने के अलावा कोई अन्य चारा नहीं है। यह सोचकर वह सरोवर पर पहुंचा और उसने कूदने और उस और उसमें कूदने को उद्यत हुआ था कि तभी, ठहरो, सरोवर में न कूदना।
वीरभद्र के कदम जहाँ के तहां रुक गए। आत्महत्या करने जा रहे थे? आत्महत्या करने जा रहे हो? इसके सिवा मेरे सामने न कोई चारा भी तो नहीं बचा, संन्यासी महाराज। क्यों ऐसी कौन सी समस्या खड़ी है तुम्हारे सामने नौजवान? बाबा मुझसे लकड़ियों के गट्ठर को बिना बांधे नीलनगर के राज महल में ले जाने को कहा गया है। तुम वहाँ नौकर हो? नहीं बाबा, मैं वहाँ का नौकर नहीं, अपितु दमाद हूँ। नीलनगर का दामाद नौकर के वेश में यह कैसा गोरख धंधा है? संन्यासी बाबा, मेरी मूर्खता के कारण ही यह सब बखेड़ा हुआ है। तब वीरभद्र ने संन्यासी को सारी बातें विस्तार पूर्वक बताई। सारी बातें जानकर, युवराज अपने नौकर को अंधा वचन देकर तुमने ठीक नहीं किया। तुम्हारे वचन का फ़ायदा उठाकर अब वह तुम्हारी पत्नी रुदाली पर बुरी नज़र लगाए बैठा है। वो उसकी इतनी हिम्मत। क्रोध न करो। तुम इस समय नौकर हो, इस अवस्था में तुम उसका बाल भी बाका नहीं कर सकते। वो तो मैं क्या करूँ बाबा? वचन के तीन दिन पूरा होने की प्रतीक्षा करो, उसके बाद ही धूर्त बिरजू के विरुद्ध कोई कदम उठाना। ठीक है, मगर इस इस लकड़ियों के गट्ठर को बिना बांधे कैसे ले जाऊँ? कोई बात नहीं, तुम्हारी यह चिंता मैं अपने योग बल से दूर किए देता हूँ युवराज। वह कैसे? संन्यासी सूखी लकड़ियों के पास गया और सू। अगले पल, अरे लकड़ियाँ अपने आप एक दूसरे से जुड़ रही हैं, सिगरी। लो, बिना बंधा गट्ठा तैयार है युवराज। तत्पश्चात, संन्यासी बाबा, आपने संकट की इस घड़ी में मेरी सहायता की है, मैं आपका आभारी हूँ। जाओ युवराज, भगवान आगे भी तुम्हारी सहायता करेगा। एक बात और, जब भी संकट की घड़ी में तुम मुझे याद करोगे तो मैं प्रकट हो जाऊँगा, इस बात का ध्यान रखना। जब वीरभद्र नीलनगर पूछा, ओ वीरभद्र, यह असंभव कार्य कैसे कर लाया? लीजिए युवराज, मैं बिना बंधा गट्ठर ले आया हूँ। देखा राजकुमारी रुदाली, मेरा सेवक कितना चतुर है, यह असंभव कार्य को भी चुटकियों में कर डालता है। यदि आप भी इसे कोई असंभव कार्य करवाना चाहे तो यह उसे हँसते हँसते कर देगा। ऐसा तब तो मैं चाहूँगी कि बिरजू महल के कुएँ में कूदे और उसी में रात बिताए और सुबह उसमें से सकुशल निकल कर दिखाए तो जानूं। ठीक है बिरजू, ऐसा ही करके दिखा देगा। क्यों बिरजू? हाँ हाँ क्यों नहीं, मैं ऐसा ही करके दिखा सकता हूँ। तो दिखाओ न। मरता क्या न करता, वीरभद्र को कुएँ में कूदना ही पड़ा। हो गया मेरा काम, अब यह नहीं बचेगा। छपाक। कुएँ में लगता मैं बचूँगा नहीं, मुझे संन्यासी बाबा का स्मरण करना चाहिए। संन्यासी बाबा मुझे दर्शन दो।
कुएँ में मैं आ गया, मैं आ गया हूँ युवराज। संन्यासी बाबा मुझे बचाओ। तुम्हारा बाल भी बाका नहीं होगा युवराज, घबराओ मत। मुझे आपका ही सहारा है बाबा। युवराज युवराज, अब तुम सुबह के बजाय कल साथ ही, कल साय कुएँ से बाहर निकलना। वह क्यों बाबा? अगर तुम सुबह सकुशल निकल गए तो झुंझला कर बिरजू तुम्हें फिर कोई कठिन काम सौंप कर संकट में डाल सकता है। आप ठीक कह रहे हैं बाबा, कल साय मेरे वचन की अवधि पूरी होने वाली है, तब मैं बिरजू को सबके सामने दंडित कर सकूँगा। अब तुम आराम करो। आराम और यहाँ बाबा? संन्यासी ने हवा में हाथ लहराया। अगले पल वो पानी में सैया। अब मैं जा रहा हूँ युवराज, तुम विश्राम करो। संन्यासी के अदृश्य होने पर न जाने संन्यासी बाबा मुझ पर इतने मेहरबान क्यों हैं। सारी रात उसने कुएँ में बिताई। खर खर। सुबह, बिरजू तुम जिंदा हो? हाँ मालिक, मैं यहाँ मजे से हूँ। ओ यह तो इस बार भी बच गया। ओह यह तो इस बार भी बच गया। स्वामी, यह तुम्हारा सेवक आदमी है जादूगर, सारी रात कुएँ में रहकर भी यह जिंदा है। बिरजू, हम रस्सी फेंक रहे हैं, उसे पकड़कर ऊपर आ जाओ। नहीं मालिक, मैं यहाँ बड़े मजे में हूँ, शाम को आप रस्सी फेंक देना, मैं ऊपर आ जाऊँगा। ठीक है, तुम कुएँ में ही मरना चाहते हो तो मरो। शाम को सब लोग कुएँ की जगह पर इकट्ठे हो गए। बिरजू, हम रस्सी फेंक रहे हैं। फेंक दो मालिक। कुएँ में रस्सी फेंकी गई। रस्सी पकड़ वीर रस्सी पकड़कर वीरभद्र ऊपर आने लगा। ऊपर आने पर, तुम तो कमाल के आदमी हो भाई बिरजू, इतने असंभव करतब तुमने कहाँ से सीखे? अभी बताता हूँ महाराज। वह बिरजू के पास आया। बिरजू, तुझे दिया गया समय पूरा हो गया, अब मेरा यह चोला उतार। क्या बक रहा है बिरजू? बिरजू, तुम होश में तो हो, हमारे दामाद का गला छोड़ दो। महाराज, आपका दामाद यह नहीं, मैं हूँ। एक नौकर और हमारा दामाद असंभव। तभी ओ कुल देवता आप। हाँ युवराज, इस धूर्त की पोल खोलने के लिए मुझे आना ही पड़ा। राजा नील, यह धूर्त युवराज वीरभद्र का नाई है। यह आप क्या कह रहे हैं कुलदेवता? कुलदेवता ने सारी बातें विस्तार पूर्वक बताई। धूर्त मुझसे छल कर रहा था, अब फंस गया मैं बुरी तरह। बिरजू की खूब दुनाई हुई दुनाई हुई दाड़ आ, इसे ले जाकर कारागार में डाल दो। वीरभद्र रुदाली को लेकर जूनागढ़ चल दिया। कहो युवराज, कैसे हो? संन्यासी बाबा, आपके सहयोग से ही तो मैं संकट से मुक्ति पा सका। अगले पल संन्यासी की जगह। कुल देवता आप। हाँ युवराज, तुम्हारी सहायता के लिए ही मैं संन्यासी का रूप धर कर आया था। समाप्त दोस्तों, अच्छी कहानी थी, ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना।